दोस्तों, राम मंदिर उद्घाटन समारोह में सीरियल रामायण के राम यानी अरुण गोविल, सीता यानी दीपिका चिखलिया के साथ अब लक्ष्मण यानी सुनील लहरी भी शामिल होने वाले हैं। कुछ दिन पहले चर्चा थी कि सुनील लहरी को भी राम मंदिर उद्घाटन समारोह का न्योता भेजा गया था, लेकिन किसी कारण उन्हें वो मिल नहीं पाया था। हाल ही में एक्टर ने इस बात की पुष्टि की है, उन्हें अयोध्या आने का न्योता मिल गया है। 22 जनवरी 2024 को अयोध्या में राम मंदिर का भव्य उद्घाटन होने वाला है। रामलला के प्राण प्रतिष्ठा उत्सव में शामिल होने के लिए कई सेलिब्रिटीज को न्योता दिया गया है, लेकिन रामानंद सागर की रामायण में लक्ष्मण का किरदार निभाने वाले एक्टर सुनील लहरी को इस समारोह में शामिल होने का न्योता नहीं मिला था। कई मीडिया रिपोर्ट में लिखा गया था कि इस वजह से वो नाराज भी थे, लेकिन कुछ दिन पहले टीवी नाइन हिंदी डिजिटल के साथ की खास बातचीत में सुनील लहरी ने कहा था कि वो भी इस समारोह में शामिल होने के लिए आमंत्रित हैं। दरअसल मंदिर कमेटी की तरफ से सुनील लहरी को कहा गया था कि उन्हें भी इस समारोह में शामिल होने के लिए न्योता भेजा गया है, लेकिन एक्टर ने उस समय यह भी कहा था कि जब तक उनके हाथ में न्योता नहीं मिलेगा तब तक वो इस बारे में कोई बात नहीं करेंगे। आपको बता दें, आखिरकार सुनील लहरी का इंतजार खत्म हो गया है और उन्हें रामलला के प्राण प्रतिष्ठा समारोह में शामिल होने का न्योता मिल गया है। राम मंदिर उद्घाटन समारोह में शामिल होने का न्योता मिलने के बाद सुनील लहरी ने कहा, उनके जन्म दिवस पर उन्हें खुद भगवान राम की तरफ से प्यार भरा तोहफा मिल गया है। वो भी 22 जनवरी को होने वाले रामलला के प्राण प्रतिष्ठा समारोह में शामिल होने वाले हैं। उनके लिए उनके तमाम फैंस ने राम जी से जो प्रार्थना की थी और वो उन्होंने सुन ली। अब अरुण गोविल राम और दीपिका चिखलिया सीता के साथ साथ वो भी इस पल को अपनी आंखों से देखने वाले हैं। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले एक नई वीडियो में। और हाँ दोस्तों, वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।